इस वीडियो के माध्यम से आज हम जानेंगे मिस्टर harshvardhan jain सर का बचपन से लेके अभी तक का पूरे जीवन परिचय और उनकी संघर्ष। हर्षवर्धन सर का जन्म सन 1980 में जयपुर शहर से 18 किलोमीटर दूर एक छोटे से गांव में एक सामान्य मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। इनके पिताजी जयपुर डेयरी में डॉक्टर का काम करते थे, जो एक सरकारी नौकरी थी, और उनकी माँ एक हाउसवाइफ थी। बात करें इनकी पढ़ाई की तो हर्षवर्धन जी अपनी क्लास सातवीं की पढ़ाई अपने गांव में रहकर सरकारी स्कूल से की थी और आठवीं और नौवीं की पढ़ाई जयपुर के स्कूल में पूरा किया था और दसवीं की पढ़ाई बीकानेर में अपने ताऊ जी यहाँ रहकर पूरी की और ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई खंडेलवाल स्कूल से पूरा किया था। हर्षवर्धन जी की लाइफ स्टोरी बहुत ही रोमांचक रहा है। हर्षवर्धन जी के माता-पिता की जब शादी हुई तब लगभग शादी के 11 साल तक उनको कोई संतान नहीं हुई थी और हमारे भारत में जब किसी शादीशुदा जोड़े का इतना लंबे समय तक संतान नहीं होते तो उन्हें किस नज़र से देखते हैं, ये बात आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। काफ़ी साल बीतने के बाद उनके माता-पिता पंडित जी के पास गए और अपनी समस्या बताई। तब पंडित जी सभी बातें को ध्यान से सुना। उसके बाद पंडित जी ने 2 से 3 दिन कुंडली मिलाव करके हर्षवर्धन जी के पिता को बोला कि धीरज रखिए, क्योंकि महापुरुषों को आने में थोड़ा समय लगता है। पंडित जी की यह बात सुनकर उनके माता-पिता बहुत खुश हुए और इस प्रकार शादी के लगभग 11 साल के बाद हर्षवर्धन सर जी का जन्म हुआ। हर्षवर्धन जी अपने गांव के स्कूल से लेकर एलएलबी तक की पढ़ाई सामान्य रहा, लेकिन वे बताते हैं अपने स्कूल के सबसे शैतान बच्चे हुआ करते थे, इसीलिए टीचर उनको क्लास कैप्टन बना दिया करते थे, जिससे कि क्लास में शांति भी बनी रहे। इसी कारण से हर्षवर्धन जी अपने फर्स्ट क्लास से लेकर एलएलबी तक की पढ़ाई तक क्लास कैप्टन बनते ही रहे। दोस्तों, हर्षवर्धन जी अपने एक इंटरव्यू में बताते हैं कि 5 से 6 साल की उम्र में ही एक अच्छे तैराक बन चुका था और इसी तैरने की आदत की वजह से हर्ष जी लगभग 8 से 10 से लेकर 40 फीट तक गहरे कुएं में तैरने की आदत डाल ली थी और इसी आदत की वजह से उनके माता-पिता उनको कई बार तालाब से मारते हुए पीटते हुए हर्ष जी को घर तक लाते थे। लगभग 10 से 12 साल हर्षवर्धन जी तैरने की सभी कला में महारत हासिल कर चुके थे, लेकिन कुछ कारणवश हर्ष जी प्रोफेशनल तैराक नहीं बन सके। 12 साल के बाद उनको क्रिकेटर बनने का जुनून आया और अपने दोस्तों के साथ पूरे दिन भूखे और प्यासे मैदान में क्रिकेट खेलता रहता था। इसी कारण उनके घर वाले ग्राउंड तक खाना पहुंचाने भी आया करता था। बचपन के दिनों में हर्ष जी जिला लेवल की सारी ट्रॉफी बनवाया और जीतना यह सभी उनकी उपलब्धियां में से एक था एवं साथ ही साथ वह धुरंधर बैट्समैन भी हुआ करते थे। हर्षवर्धन जी टूर्नामेंट में खेलते हुए लगभग 19 सेंचुरी मारी थी। इसके बाद समय गुजरता गया, तैराक और क्रिकेट को छोड़कर उन्हें एक्टिंग और गाना गाने का भी शौक था।
हर्षवर्धन जी अपने एक इंटरव्यू में बताते हैं कि जब वे गांव के स्कूल में पढ़ा करते थे तब उन्हें सांस्कृतिक कार्यक्रमों में महत्वपूर्ण कलाकार भूमिका निभाने के लिए दिया जाता था। जब वे नौ साल के थे तब हर्षवर्धन जी को गांव के एक सांस्कृतिक कार्यक्रम में उन्हें एक ग्वाले का नाटक दिया था, जिसमें अच्छा प्रदर्शन के कारण उस जमाने में अर्थात उन्नीस सौ नवासी की बात है, लगभग ग्यारह सौ रुपये का पुरस्कार भी दिया गया था। इस तरह हर्षवर्धन जी का बचपन हंसी खुशी मस्ती के साथ बीता। और जब कॉलेज की पढ़ाई शुरू हुआ तब हर्षवर्धन जी की पिताजी तीन रुपये उसको देते थे, लेकिन वे घर से मेन मार्केट तक पैदल चलकर अपना रोज़ का एक रुपये बचा लिया करते थे। इस तरह से तीन दिन में तीन रुपये बचाकर जयपुर की एक जगह पर जाकर कड़ी कचौरी खाया करते थे। हर्षवर्धन जी को दर्शन शास्त्र में काफ़ी रुचि था, इसी कारण अपने कॉलेज की पढ़ाई दर्शन शास्त्र से ही ख़त्म की। और उसी समय सन 2000 में कॉलेज सेकेंड ईयर में थे, तभी उनके एक दोस्त ने कहा कि चल अमेरिका की एक बढ़िया कंपनी आई है जो ज़िंदगी बदलने की बात कर रही है। इस प्रकार सर का नेटवर्क मार्केटिंग में एंट्री हुई और कुछ कारणवश 2006 में उनकी पहली कंपनी बंद होने की वजह से फिर से वह जीरो हो गया। फिर दूसरी नई कंपनी ज्वाइन किया और पहले की अपेक्षा दुगुना गति से आगे बढ़ता गया। सन 2011 में कुछ खराब कंपनी व मनी सर्कुलेशन की वजह से सरकार ने कुछ नियम निकाली और अपनी इंडस्ट्री को बचाने के लिए हर्षवर्धन जी सैंतीस दिनों के लिए जेल भी जाना पड़ा था। और हर्षवर्धन सर बताते हैं कि उन सैंतीस दिनों में उन्होंने जेल में बैठे-बैठे लगभग सत्तर किताबें पढ़ ली थी, जो शायद वो बाहर रहते तो शायद कभी नहीं पढ़ पाते। अर्थात हर्षवर्धन जी खराब परिस्थितियों में भी मौके ढूंढ लिया। आज हर्षवर्धन सर की सफलता की बात करें तो आज उनके पास शानदार घर, एक बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज कार और अपनी कंपनी के टॉप अर्नर में से एक हैं और साथ ही साथ एक सफल यूट्यूबर हैं। इनके यूट्यूब चैनल में लगभग अभी तीस लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं। हर्षवर्धन सर करोड़ों रुपयों के मालिक के साथ साथ एक अच्छा वक्ता भी हैं, जो अपने सकारात्मक स्पीच से लोगों को जीवन में एक सही संस्कारों को अपनाकर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। दोस्तों, आपको हर्षवर्धन सर का वीडियो कैसा लगता है इस वीडियो के कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही साथ इसी तरह के नए नए इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए ajay Janghel इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और इस वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली बार कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।